आज के वीडियो में मैं आपको ऐसे पाँच वार्निंग साइन बताने जा रही हूँ जो कि आपको तीन से छः महीने के बच्चे के लिए ज़रूर ध्यान रखनी चाहिए। अगर इन पाँचों में से कोई भी एक अगर आपको साइन नज़र आता है तो आपको अपने डॉक्टर से तुरंत संपर्क करना है, क्योंकि जितनी जल्दी आप डॉक्टर से संपर्क करेंगे तो उसका ट्रीटमेंट जल्दी ही होगा और हो भी पाएगा। अगर आप किसी चीज़ को बहुत ज़्यादा डिले करते हैं तो उसको सही करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल भी हो जाता है और समटाइम्स कुछ प्रॉब्लम लाइफ लॉन्ग भी रह जाती हैं। तो चलिए बात करती हूँ उन्हीं पाँच वार्निंग साइन के बारे में जो जो कि आपको तीन से छः महीने के बच्चों पे नज़र रखनी चाहिए कि उनके अंदर ये पाँच वार्निंग साइंस ना हो। मेरा नाम है दीक्षा और आप मुझे देख रहे हैं Mom Kid Express पर। अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बच्चों से रिलेटेड वीडियोस जानने के लिए इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर आपका बच्चा जो है वो तीन से छः महीने के बीच में है और सपोर्ट के साथ भी नहीं बैठ पाता है, छः महीने के बच्चे को तो बिना सपोर्ट के भी बैठना चाहिए, लेकिन हम तीन से छः महीने के रेंज के बच्चों की बात कर रहे हैं तो इस एज पे बच्चों को सपोर्ट के साथ तो ज़रूर बैठना चाहिए। अगर आपके बच्चे सपोर्ट के साथ बैठने पर भी बार बार गिर जाते हैं, वो नहीं बैठ पाते या रोने लगते हैं बैठते ही, तो अपने डॉक्टर से ज़रूर इस बारे में बात करें। अगर आपका बच्चा तीन से छः महीने का है और डिफरेंट डिफरेंट साउंड मुँह से नहीं निकालता, ग, ब, आ, उ कुछ ऐसे करके साउंड नहीं निकाल रहा है, तो भी आप अपने डॉक्टर से बात करिए। तीन से छः महीने का जो बच्चा होता है ना, वो थोड़ा सा बात करने की कोशिश करता है। आप जब बोलते हैं तो वो कुछ ना कुछ आपको रिस्पॉन्ड करने की कोशिश करेगा अपनी जिबरिश भाषा में, लेकिन ये जिबरिश भाषा बहुत ज़रूरी है। अगर आपका बच्चा बच्चों की भाषा नहीं बोल रहा है या बिल्कुल शांत रहता है तो प्लीज़ अपने डॉक्टर से संपर्क करें। इस एज पे बच्चे ग साउंड बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। जो थर्ड वार्निंग साइन, साइन है वो है साउंड पे फोकस ना करना। अगर आपके वातावरण में कोई भी एकदम से आवाज़ आ रही है, अचानक कोई आवाज़ आ रही है और बच्चा उस पर ध्यान नहीं देता, जैसे कि there is nothing, that is also a warning sign, you should definitely consult your doctor. जब भी किसी भी तरीके का रैंडम आवाज़ आ रहा है या बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रहा है या अचानक से कुछ आवाज़ आती है तो बच्चे को उस साउंड पे ध्यान देना बेहद ज़रूरी है तीन से छः महीने के बच्चे को। इसकी एक्सरसाइज भी बच्चे को आप करा सकते हैं। मैंने जो आपको कुछ कुछ वीडियोस में आपको एक्सरसाइजेस बताई हैं, वन मंथ के बच्चे के लिए कौन सी डेवलपमेंट के लिए एक्सरसाइजेस ज़रूरी हैं, दो महीने के बच्चे के, तीन महीने के बच्चे के, उनको आप अभी भी आगे कंटिन्यू रख सकते हैं अगर आपके बच्चे को साउंड पे फोकस करने में प्रॉब्लम है। क्या है वो साउंड की एक्सरसाइजेस? कोई भी रैटल लेना है जिससे आवाज़ अच्छी आती हो, ब्राइट टॉय होना चाहिए और उसको मूव करा कराना है और बजाते हुए मूव कराना है, तो उसकी साउंड पे बच्चे को नज़र you know बना के रखनी है, उसको ट्रैक करना है so that you can identify कि आपके बच्चे को साउंड पे अटेंशन वो कर पाता है। जो फोर्थ इंपॉर्टेंट माइलस्टोन होता है तीन से छः महीने के बच्चे के लिए, वो होता है कि अपनी रीच में जितनी भी टॉयज़ हैं अगर वो उनको ग्रैब करना चाहता है तो वो ग्रैब कर पाए।
दो महीने वाले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि जो दो महीने की एक्सरसाइज वाला वीडियो बताया था, उसमें मैंने आपको बताया था कि आपने बच्चे की रीच में कुछ ना कुछ टॉयज़ आपने ज़रूर रखने हैं और उसका टॉय का साउंड करिए, उस टॉय को वापस रख दीजिए, लेकिन वो उसकी रीच में होना चाहिए कि हाथ वहाँ तक उसका पहुँच जाए। और जब उसका हाथ वहाँ तक पहुँचेगा और जब आपने साउंड दिखाया बच्चे को, अगर उसमें इंटरेस्ट है तो बच्चा ज़रूर उस टॉय को ग्रैब करने की कोशिश करेगा। अगर आप ये मूवमेंट भी दिखाते हैं बच्चे को इंटरेस्ट है या नहीं, लेकिन 80 परसेंट चांस है कि बच्चा उसको ग्रैब करने का ट्राई करता है। बच्चों में बहुत क्यूरियोसिटी होती है। लेकिन अगर आपका बच्चा उस चीज़ को ग्रैब नहीं कर पा रहा है तीन महीने का, चार महीने का, पाँच महीने का, तो भी आपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करना चाहिए। और साथ साथ जो मैंने एक्सरसाइजेज आपको बताई हैं वो कंटिन्यू रखनी है, सो that बच्चे का ये जो माइलस्टोन है वो अचीव कर पाए। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट माइलस्टोन होता है तीन से चार महीने के बच्चों के लिए। जो तीन से छः महीने के बच्चे होते हैं वो अपने एनवायरनमेंट में बहुत ज़्यादा क्यूरियस होते हैं। अगर वो लेटे हुए हैं और वो पंखे को देख रहे हैं तो वो बहुत ही ज़्यादा फोकस होकर के पंखे को देखते रहते हैं कि ये पंखा कैसे चल रहा है। कभी वो लाइट के बल्ब को देखते रहते हैं तो कभी वो सिंपली एक कर्टन को देखते रहते हैं। लेकिन अगर आपका बच्चा इन सब चीज़ों पे ध्यान ही नहीं दे रहा है, वो अटेंशन ही नहीं पे कर रहा है, जैसे कि it's like very normal, very common, then definitely आपको अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करना चाहिए। बच्चे को बहुत ज़्यादा क्यूरियोसिटी होती है उसके आसपास की चीज़ों में, उसके आसपास की कैसी चीज़ें हैं, किस पे वो लेटा है, कैसा वो बेड है, कैसे कलर की चीज़ें दिखती हैं, उसके मम्मी का फेस कैसा है, उसके पापा का फेस कैसा है। बच्चे को ये क्यूरियोसिटी बहुत ज़्यादा होती है और ये क्यूरियोसिटी होना बहुत ज़रूरी है। बच्चे आगे इसी क्यूरियोसिटी के दम पे बहुत चीज़ें जल्दी जल्दी सीखते हैं। अगर आपके बच्चे को इस तरीके की क्यूरियोसिटी नहीं है तो प्लीज़ अपने डॉक्टर से एक बार ज़रूर संपर्क करें। उम्मीद करती हूँ कि आपके बच्चे में ये पांचों में से कोई भी वार्निंग साइन ना हो, लेकिन अगर कोई भी एक है तो प्लीज़ अपने डॉक्टर से एक बार इस बारे में डिस्कस करने में हिचकिचाए नहीं। अगर आपको इस वीडियो से कुछ भी अच्छी इन्फॉर्मेशन मिली हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, इससे हमें बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है। और अपने एक्सपीरियंसेस हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करें सो that बाकी के पेरेंट्स भी आपके एक्सपीरियंस पढ़ के कुछ सीख सकें। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।